नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर नर्गेश अग्रबाद पीडियर्टिक और्टोपेडिक सर्चन दिल्ली से आज मैं आपको यह वीडियो में बता हुआ कि क्लब फुट की एक्सराइज कैसे करने चाहिए मेरे पास में पेजेंट्स का फोन आता है कि सर हम अभी बहुत दूर है अभी मा का बच्चे का जो डिलिवरी होई और सीजरेंसी हुए है मा आनी की करनीशन में नहीं है तब तक हम कैसे एक्सराइज कर सकते हैं अब आप जाता है तो किस तरीके से हम एक्सराइज चुकते हैं मैनिपुलेशन एक्सराइज बफोर ट्रीटमेंट आप फोट जैसा कि मैंने पेले भी वी वीडियो में बता है क्लब फुट में जो हता है बच्चे का पाउं अंदर की तरफ मुडा हुआ होता है इसकी एक्स सब्सक्राइब बच्चे का फुट है यह लेफ्ट साइगा क्लब फुट है इसमें बच्चे का जो फुट है वो अंदर और नीचे की तरफ भूमा हुआ है हमें क्या करना है बच्चे की फुट को जो यह थंब है तो है इसको उठाना है इस तरीके से चेक है तो दिर इस थी और तीसरा फूट अमोटे के निचले इसे पर है और इसतर एक पर का हमोड़े के उपर के उपर के आधाने है इसे. कि जदि मैं आधि नोमडल में समझा हूँ तो यह क्लब फूट में जैसे फुट में जो मॉड़ल यह उंदर की तर भूमा हूँए पाउँ तो हमें जो फोट है इसको यहां से पखड़ना है दूसरा वाला जो यह थम जो है को यहां रहेगा टैलस के हैं यहां पर एक्जैक्ली जो यह वाला जो गट्टा होता है इस गट्टे के तरीवन एक सेंटीमीटर आगे यहां यहां रहेगा आपको इसको यहां काउंटर प्रे कभी भी ऐसे नहीं करना यदि आप ऐसे करेंगे तो यहां से फुट ब्रेक होने का चांस रहेगा तो हमेशा अंगुठा चोटी वाले उली से उपर रहेगा मैं डोबार म स्बलार हो यहां पर रहेगा तो आ। यह पकड़ा एपे थमर रहा एक हमेशा अंगुठा अंगुली से उपड़ रहेगा कभी वह एक आक मिन ऐसे नहीं नेकर रहेगा और उठा उपर रहेगा चोटी अगली नीचे रही है और एक्सेसाइज करते वक्त इसको इसे पगड़ेंगे एक तो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दर्स पर चोड़ देंगे तो इचुड भी जेंटल एंड सॉफ यह आप हर दो घंटे में करें सबसे बेस्ट टाम एक्स ज़्यादा प्रेशन लगाने की ज़रुपने और यहर दो घंटे में करें दिन में कम सिखम चार से पांच बार करें हर बार कम सिखम दस से पंद्रे बार के लिए धन्यवार के लिए